हेलो प्यारे बच्चों, कक्षा सातवीं गणित की प्रश्नावली 12.1 में एक बार फिर आपका स्वागत है। आज हम करेंगे प्रश्न संख्या 5 से। तो आइए प्रश्न संख्या 5 को पढ़ते हैं। निम्नलिखित व्यंजकों को एक पदी, द्विपद और त्रिपद के रूप में वर्गीकृत कीजिए। बच्चों, एक पद, द्विपद और त्रिपद के बारे में हम पहले परिचय वीडियो के अंदर पढ़ चुके हैं। एक पद वो होता है जिसके अंदर एक ही पद हो, जिस व्यंजक में एक ही पद हो। द्विपद वो होगा जिस व्यंजक में दो पद हों और त्रिपद जिस व्यंजक के अंदर तीन पद हों। तो आइए एक एक पार्ट को हम सॉल्व करते हैं। पहला पार्ट है चार वाई घटा सात जेड। यहाँ पर बच्चों दो पद हैं, एक ये और एक ये, तो ये हमारा हो जाएगा द्विपद क्योंकि इसके अंदर दो पद हैं। सेकंड में है वाई की दो, यहाँ पर सिर्फ एक पद है, इसको हम कहेंगे हम एक पदी व्यंजक। तीसरे के अंदर x जमा y घटा एक्स वाई, यहाँ पर तीन पद हैं, एक दो और तीन, तो ये हो जाएगा त्रिपद क्योंकि यहाँ पर तीन पद हैं। चौथा है सौ, सौ यहाँ पर सिर्फ अकेला सौ है, तो ये हो जाएगा एक पदी। पांचवा है ए बी घटा ए घटा बी, यहाँ पर तीन पद हैं, एक दो तीन, तो ये हो जाएगा त्रिपद। पहला पद है ए बी, दूसरा है घटा का ए, तीसरा है घटा का बी। छठा पाँच घटा तीन टी, दो पद हैं, एक दो, तो ये हो जाएगा द्विपद। सातवां पार्ट है चार पी की दो क्यू घटा चार पी क्यू की दो, यहाँ पर भी दो पद हैं, एक और एक दो, ये भी हो जाएगा द्विपद। आठवां पार्ट है सात एम एन, यहाँ पर सिर्फ एक पद है, इकट्ठा है एक पद, इसको हम कहेंगे एक पदी क्योंकि यहाँ पर एक पद है। नौवां पार्ट है जेड की दो घटा तीन जेड जमा आठ, नौवां पार्ट है जेड की दो घटा तीन जेड जमा आठ, यहाँ पर एक दो और तीन, तीन पद हैं, तो ये हो जाएगा हमारा त्रिपद। दसवें पार्ट में ए स्क्वायर जमा बी स्क्वायर, दो पद हैं, एक दो, ये हो जाएगा द्विपद। ग्यारहवें में जेड की दो जमा जेड, यहाँ पर भी दो पद हैं, ये भी हो जाएगा द्विपद। बारहवां पार्ट है एक जमा एक्स जमा एक्स की दो, यहाँ पर तीन पद हैं, एक दो तीन, तो ये हो जाएगा त्रिपद। तो बच्चों इस तरह से हम आसानी से बता सकते हैं कौन सा पद है, कौन सा व्यंजक एक पदी है, कौन सा द्विपद और कौन सा त्रिपद।
प्रश्न संख्या छः है, बताइए कि दिए हुए पदों के युग्म समान पदों के हैं या असमान पदों के। यहाँ पर चर के गुणनखंड हैं जो वो समान होंगे तो वो समान पद होंगे, जहाँ पर चर के गुणनखंड असमान होंगे तो वो असमान पद कहलाएंगे। इसका फर्स्ट पार्ट है एक और सौ, ये जो युग्म हमारे पास ये समान पद का है या नहीं है ये बताना है। तो बच्चों ये जो युग्म है, ये जोड़ा है, ये समान पद हो जाएगा। ये जो जोड़ा हमारे पास ये समान पदों का है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर इस पद के जो बीजीय गुणनखंड हैं वो क्या हैं, समान है, एक जैसे। इनके गुणनखंड क्या हैं, एक समान। ये क्या हो जाएंगे, समान पद, क्योंकि समान पद वो होते हैं जिन पदों के बीजीय गुणनखंड समान हों, और जिनके बीजीय गुणनखंड असमान हो वो कहलाएंगे असमान पद। तो एक और सौ ये समान पद हैं। दूसरा है घटा के सात एक्स पाँच बटे दो एक्स, ये भी समान पद हैं, क्योंकि यहाँ पर भी जो गुणनखंड है वो क्या है, समान है। इसके अंदर भी x है, इसके अंदर भी x है, दोनों के चर भी क्या आपस में एक जैसे हैं, x x। तीसरा है माइनस उनतीस एक्स माइनस उनतीस वाई, ये असमान पद हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पर हमारे पास जो गुणनखंड है वो अलग अलग हैं, यहाँ पर x है, यहाँ पर y है। इन दोनों के जो गुणनखंड होंगे वो क्या होंगे, भिन्न भिन्न होंगे। चौथा है चौदह एक्स वाई बयालीस वाई एक्स, ये भी बच्चों समान पद है, क्योंकि यहाँ पर भी गुणनखंड क्या है दोनों के समान, एक्स वाई एक्स वाई। पांचवा है चार एम की दो पी और चार एम पी की दो, ये असमान पद हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो गुणनखंड होंगे वो अलग अलग होंगे। यहाँ पर इसका गुणनखंड हो जाएगा एम, एम और पी, इसके गुणनखंड होंगे एम पी पी, तो यहाँ पर गुणनखंड क्या है, समान नहीं, तो असमान पद हो जाएंगे। तो ये युग्म भी क्या होगा, असमान पदों का। क्यों? क्योंकि यहाँ पर भी इसके भी जो गुणनखंड है वो भिन्न भिन्न है। इसके गुणनखंड हो जाएंगे यहाँ पर x और z, इसके होंगे x x z z, तो ये समान नहीं है, तो ये कहलाएंगे असमान पद। प्रश्न संख्या सात है, निम्नलिखित में समान पदों को छांटिए। तो बच्चों हमारे पास ये पद समान हो जाएंगे, ये दोनों समान होंगे, ये समान पद हैं, ये समान पद हैं, ये समान है दोनों, ये दोनों समान है और ये दोनों भी आपस में समान पद हैं। इनको मैंने ब्रैकेट में दिखा दिया है कि ये आपस में समान पद हैं। इसी प्रकार बच्चों बी पार्ट के अंदर समान पद हो जाएंगे, ये तीनों समान पद हैं, इसी प्रकार ये दोनों समान हैं, इसी प्रकार ये दोनों समान हैं, इसी प्रकार ये दोनों समान हो जाएंगे, ये दोनों समान पद होंगे, ये दोनों समान होंगे और ये दोनों भी आपस में समान पद होंगे। क्यों? क्योंकि इनके अंदर जो बीजीय गुणनखंड है, पदों के जो बीजीय गुणनखंड है वो क्या है? समान है। P Q P Q P Q, P P वाले हैं, क्यू क्यू वाले हैं, पी की दो क्यू की दो, पी की दो क्यू की दो। यहाँ पर दोनों संख्यात्मक हैं, पी की दो, यहाँ भी पी की दो, दोनों समान हैं। पी की दो क्यू, पी की दो क्यू समान है, तो ये पद क्या होंगे? समान पद होंगे।